ससुराल के दो टुकड़े पार्ट टू।
अरे भगवान के लिए तुम दोनों तमाशा खड़ा मत करो, चुपचाप यहाँ से चलो। मैं सोच रही थी कि मेरे पोते आपस में मिलजुल कर रहेंगे, लेकिन ये दोनों नालायक भी तुम दोनों पर गए हैं। जब देखो आपस में लड़ते रहते हैं। चलो सब अंदर।
उसके बाद शांति सभी को घर के अंदर ले जाती है।
क्या हुआ भाग्यवान, बहुत गुस्से में लग रही हो। अरे क्या बताऊं, हमारे दोनों पोते आज फिर से लड़ाई कर रहे थे। उन दोनों को लड़ाई करते देख उनकी माँ भी आपस में लड़ने लग गई। पता नहीं इस घर का क्या होगा। अच्छा हुआ हमारे बेटे घर पर नहीं थे, वरना वो दोनों भी आपस में लड़ने लगते। मैंने तो अब इस घर के सुधारने की उम्मीद ही छोड़ दी है। जिसे जैसे रहना है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे आपका क्या है, आप तो खाना खाकर घर में पड़े रहते हो। मोहल्ले की औरतों के बीच में जाकर मुझे उठना बैठना पड़ता है। हमारे घर के माहौल को लेकर जब दूसरी औरतें मुझे ताना मारती है ना, तब मुझे बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है। पता नहीं हमारे घर को किसकी नजर लगी, यहाँ एक मिनट भी शांति कायम नहीं रह पाती। हाँ ये बात तो है, हमारे घर का माहौल सच में बहुत बिगड़ा हुआ है। हर वक्त लड़ाई झगड़ा। वैसे मैं एक बात सोच रहा था कि क्यों ना एक बार हम अपने घर की झाड़ फूक करवा दें। क्या पता किसी जलने वाले ने हमारे घर पर कोई जादू टोना किया हो।
हाँ, कभी कभी मेरे मन में भी यही विचार आता है। ज़माना बड़ा ख़राब है, कुछ कह नहीं सकते।
ठीक है, मैं एक तांत्रिक को जानता हूँ जो लोगों के घरों में झाड़ फूक करके उनके घर में शांति कायम करता है। अगर तुम कहो तो मैं उस तांत्रिक को घर में बुला लाता हूँ।
तभी वहाँ कोमल और निर्मल आ जाती है। किस तांत्रिक को बुलाने की बात कर रहे हो बाबूजी? शांति अपनी दोनों बहू को अपने मन की बात बता देती है।
नहीं नहीं, मुझे जादू टोने पर भरोसा नहीं है। मुझे नहीं लगता कि ऐसा किसी ने कुछ किया भी होगा।
इतने सालों से हमारे घर में रोज लड़ाई झगड़े होते हैं, एक बार झाड़ फूक करवाने में बुराई क्या है?
अगर ऐसी बात है तो आप बुला लीजिए तांत्रिक को, कम से कम आपके मन की शांति तो हो जाएगी। उसके बाद मोहनलाल फोन करके तांत्रिक से बात करता है।
तांत्रिक पूरे तीस हजार रुपये लेगा, तुम दोनों आधे आधे पैसे दे देना।
नहीं नहीं, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है झाड़ फूक करवाने की।
फिर तो मैं भी एक रुपया नहीं देने वाली, मुझे भी किसी बात की कोई गरज नहीं है।
सुनिए जी, मैं कहती हूँ झाड़ फूक रहने देते हैं, बड़ा खर्चा है इसमें। किसी पंडित को बुलाकर घर में शांति का पाठ करवा दीजिए, शायद हमारे घर का सुख चैन वापस आ जाए। अब पूजा का खर्चा तो तुम दोनों उठा सकती हो ना?
नहीं नहीं मम्मी जी, इस समय ना मेरे हाथ बहुत तंग है, मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है।
अरे मम्मी जी, ये तो एक नंबर की भिखारिन है, जब देखो तब पैसों को लेकर रोना शुरू कर देती है। इसके रहते ना घर में कुछ अच्छा हो ही नहीं पाता।
देख कोमल, तू हर बात में अपनी अमीरी का घमंड मत दिखाया कर। अगर मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं क्या करूं? तेरे पास ज्यादा ही पैसे है ना, तो तू ही दे दे पूजा के पैसे।
मेरे पास पैसे तो बहुत है, लेकिन मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ नहीं हूँ कि अकेले ही सारा खर्चा करूँ। मैं फूटी कौड़ी नहीं देने वाली। उसके बाद दोनों बहू मुंह बनाकर वहां से चली जाती है।
लगता है हमारे घर का सुख चैन कभी वापस नहीं आएगा। अब हम कर भी क्या सकते हैं।
इस तरह कुछ दिन बीत जाते हैं। फिर एक दिन शांति की बहन कमला गांव से आती है।
क्या बात है कमला, इतने सालों बाद तुझे अपनी बहन की याद आई। मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी कि तुझसे कभी मिल पाऊंगी।
क्या करूं दीदी, घर गृहस्थी में इतनी उलझी रहती हूँ कि रिश्तेदारी में जाने का समय ही नहीं मिलता। आज जाकर समय मिला तो तुमसे मिलने चली आई।
तभी शांति की छोटी बहू निर्मला चाय नाश्ता लेकर आती है और कमला के पैर छूती है।
सफर कैसा रहा मौसी जी? सफर के बारे में क्या बताऊं, बस धक्के खा खा कर मेरी हालत खराब हो गई। कमर में इतने जोर से दर्द हो रहा है, ठीक से बैठा भी नहीं जा रहा।
मौसी जी, बस में धक्के खाकर आने की क्या जरूरत थी, आप हवाई जहाज में बैठकर आ जाती। वैसे भी ना आजकल हवाई जहाज के टिकट काफी सस्ते हो गए हैं। मेरी माँ तो जब भी मुझसे मिलने आती है, मैं उसके लिए हवाई जहाज का टिकट बुक करवा देती हूँ।
अरे नहीं नहीं बहू, हम गरीबों की हैसियत कहाँ कि हम हवाई जहाज में बैठ सके। हमारी बस ही ठीक है, थोड़ी बहुत परेशानी होती है लेकिन साथ में पैसों की बचत भी तो होती है।
आप लोगों की ना ये छोटी सोच आपको कभी आगे बढ़ने ही नहीं देती। मैं तो कहती हूँ हमेशा बड़ा सोचो।
देख कोमल, मौसी जी कई सालों के बाद हमसे मिलने आई हैं, तो उनके सामने अपनी अमीरी का दिखावा मत कर।
और इसमें दिखावा करने की क्या जरूरत है? मैं अमीर हूँ तो अमीरों वाली ही बात करूंगी ना। तू गरीब है इसलिए गरीबों की तरह रहती है और तेरी सोच भी गरीबों वाली है। तभी वहां हरीश आ जाता है।
कोमल, तुमने बिल्कुल सही कहा। मेरा भाई और इसकी पत्नी दोनों हमेशा अपनी गरीबी का रोना रोते हैं। अगर विनोद पैसे नहीं कमा पाता तो इसमें मेरा क्या कसूर है? मैं तो अपनी मेहनत और काबिलियत के दम पर अमीर बनाऊं।
हरीश की बात सुनकर विनोद भी अपने कमरे से बाहर आ जाता है।
अरे भैया, कम से कम मौसी के सामने तो घर में झगड़ा मत करो। बेचारी इतनी दूर से हमसे मिलने आई हैं और तुम इनके सामने अमीरी गरीबी पर बहस कर रहे हो।
एक तो तू पैसे नहीं कमाता, ऊपर से जब देखो तब मेरे साथ बदतमीजी से बात करता है। भूल गया मैं तेरा बड़ा भाई हूँ।
मैं कुछ नहीं भूला, लेकिन पैसों के घमंड में आप रिश्ते नाते भूल गए हो। आपको तो हर वक्त सिर्फ पैसा दिखाई देता है, दूसरों के साथ कैसा बर्ताव किया जाना चाहिए इसकी जरा भी अकल नहीं बची। पैसा ही सब कुछ नहीं होता भैया, इंसान के पास थोड़ी तमीज भी होनी चाहिए।
देखो देवर जी, सबके सामने मेरे पति को बेइज्जत मत करो, वरना अगर मेरा मुंह खुल गया ना तो बहुत बुरा होगा।
हाँ हाँ बोलना चुड़ैल, तू क्या बोलना चाहती है?
देख निर्मला, अब तू मुझे गुस्सा दिला रही है। तूने एक शब्द और कहा तो मैं सामने रखा फुलदान उठाकर तेरे सर पर फोड़ दूंगी।
भैया, भाभी से कहो कि जरा अपने गुस्से को काबू में रखे, वरना गुस्सा मुझे भी आ सकता है।
अच्छा, तो तू मुझे धमकी दे रहा है? बोल,
क्या कर लेगा तू? बोल बोल बोल। चारों को लड़ता हुआ देख कमला को बड़ी हैरानी होती है।
अरे तुम सब इस तरह लड़ क्यों रहे हो? जरा जरा सी बात पर लड़ना बुरी बात है, शांत हो जाओ।
अरे बहन, अब क्या बताऊं, ये तो मेरे घर की रोज की कहानी है। आए दिन मेरे घर में महाभारत चलती ही रहती है। इन सभी को बस लड़ने का मौका चाहिए।
शांति की बात सुनकर चारों वहां से चले जाते हैं।
देख शांति, अगर तू सुकून से अपना जीवन जीना चाहती है तो मेरे पास एक उपाय है। तू इस घर को बेच दे और जो भी पैसे मिले दोनों भाइयों में बांट दे। अब पहले वाला जमाना रहा नहीं कि दो भाई मिलजुल कर रह सके। आज का जमाना बिल्कुल अलग है। हर कोई अपनी मर्जी से अपना जीवन जीना चाहता है। ये सभी एक ही छत के नीचे रहते हैं ना, इसीलिए हमेशा इनके बीच में लड़ाई होती है। अगर दोनों भाई अलग अलग रहेंगे तो इनके बीच में सुलह हो जाएगी और जब भी मिलेंगे एक दूसरे के साथ खुशी खुशी मिलेंगे।
बात तो बिल्कुल ठीक कह रही है तू, लेकिन इस तरह घर बेचने की बात सोचकर मुझे बहुत डर लग रहा है।
अरे इसमें डरने की क्या बात है, घर बेचकर पैसे भी तो मिलने वाले हैं ना। कम से कम तेरा छोटा बेटा कोई व्यापार शुरू कर लेगा, हो सकता है उसकी किस्मत बदल जाए।
हाँ, ये भी हो सकता है, लेकिन घर बेचने के बाद मैं और तेरे जीजा जी कहाँ जाएंगे? मेरी दोनों बहू में से एक भी हम दोनों को पसंद नहीं करती। हमें कौन सहारा देगा?
तुझे सहारे की कोई ज़रूरत नहीं। अगर तेरी दोनों बहू अपना स्वार्थ देख रही है तो तू भी अपना स्वार्थ देख। घर बेचने के बाद जितने पैसे मिलेंगे उसके तीन हिस्से कर देना। एक हिस्सा तू लेकर जीजा जी के साथ गांव चली जा। गांव में भी तो तुम्हारा अच्छा घर है, वहाँ तुम दोनों सुकून से रह सकते हो। देख तो फौरन मेरी बात पर अमल कर, वरना तेरा आने वाला बुढ़ापा इतना खतरनाक होगा कि तू सोच भी नहीं सकती। मैंने तो एक से बढ़कर एक घरों को बर्बाद होते देखा है।
कमला की बातों का शांति के मन पर गहरा असर होता है। फिर उसी रात वो अपने पति से इस बारे में चर्चा करती है।
तुम्हारी बहन बिल्कुल ठीक कह रही है, हमें ये घर बेच देना चाहिए। सारे फसाद की जड़ यही घर है। जब सब अलग अलग रहेंगे तभी एक दूसरे के प्रति मन में प्यार पैदा होगा।
फिर अगले दिन मोहनलाल अपने दोनों बेटों से घर बेचने की बात कहते हैं। दोनों बेटे भी बिना कोई ऐतराज किए राजी हो जाते हैं। कुछ दिनों बाद मोहनलाल एक बड़े सेठ को अपना घर बेच देते हैं। बदले में जो भी पैसे मिलते हैं उनके तीन हिस्से किए जाते हैं।
एक एक हिस्सा लेकर हरीश और विनोद अलग रहने चले जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ अपना हिस्सा लेकर शांति और मोहनलाल हमेशा के लिए अपने गांव चले जाते हैं। फिर कुछ महीनों के बाद शांति और मोहनलाल की शादी की सालगिरह आती है। शांति के दोनों बेटे अपने परिवार के साथ माता पिता से मिलने आते हैं। उस समय हरीश और विनोद के साथ साथ उनकी पत्नी भी एक दूसरे के साथ प्यार से बात कर रही थी। यहाँ तक कि उनके बच्चे भी आपस में मिलजुल कर खेलने लगते हैं। ये देखकर शांति को एहसास होता है कि उसने घर बेचकर बिल्कुल सही फैसला लिया था। धीरे धीरे सब ठीक हो जाता है और सभी अपनी अपनी जिंदगी सुकून से जीने लगते हैं।